तो भाई मैं बात करने वालों UPSI की भरती के बारे में तो आप सभी जानते हैं कि फिलाल UPSI की इस्तिती ऐसी हो गई है कुछ समझ नहीं आ रहा है कि भरती में क्या होने वाला है जिसके कम नमर है और जो डिस्क्वालिफाय हो रहा है वो तो कहेगा कि भाई भरती कैंसल हो जा जानते हैं और मैं भी जानता हूं तो देखिए सबसे पहली बात तो यह कि अभी आपकी जो भरती कंटिन्यू रहने की यानि रेजल्ट वगरा जारी होने की और भरती पूरी होने की प्रवल संबावना है यानि अगर मैं बात करूं तो लगबग 90 और 10 का रेशियो हमारे तो 110 हैं सामने वाले के 120 हैं इतने पर सेलेक्शन नहीं हो पाय का यह है वो है जितने हैं उसके साथ positive रहो आप नहीं जानते कि आपका इंजो क्योशन की संक्या है वो 110 होने बाली है या 120 होने बाली है उसका reason देखे मैं आप सभी को बता देता हूं मान के चलिए कि example द किसी है तो normalization का benefit किसे मिलेगा किसी को नहीं पता मान के चलिए आपके बीच में gap अभी 10 question का है लेकिन वो 10 question का भी gap बहुत जाता नहीं है क्योंकि यहां पर normalization के अगर मैं बात करनों तो 10 से 12 नमर तक आराम से increase हो सकते हैं और 10 से 12 नमर तक किसी के decrease भी हो सकते हैं यानि यो 25 न solution की जो number है वो आपके increase हो जाते हैं तो आप पहुंझाते हैं 105-106 पर सामने वाले बंदे के 5-6 नमर decrease हो जाते हैं तो सामने वाला बंदा खित्ते पर खिसक्या जागा आप खोश समझिए कि आपके तो 110 से 105 हो गए और सामने वाले के 110 ते तो उसके 104 हो गए तो हो सकता है वो कोई करवा ही नहीं सकता आपका selection के सी भी हाल में तो आपने जब हारमान लिए तो फिर तो कुछ हो नहीं सकता आप देखिए बहुत सारे लोग मुझे से कह रहे थे भाई तुम्हारे कित्ते नमर है मेरे भाई 112 नमर मतलब 112 equation तो 112 equation है मुझे नहीं पता होगा या नहीं होग क्योंकि अपना काम था एक्जाम देना और अपना पूरी तरह से जो इमानदारी से कर सकते थे वो काम कर दिया बाकी का कोई tension नहीं है और निश्य तोर पर बस यह मान के चलो कि भाई हां मैं दरुवा हो गया बाकी का जो होगा वो देखा जाएगा ज़्यादा मनलब tension लेने 120 होते तो मैं सेफ हो सकता था तो 120 और 110 वाले में कोई ज़्यादा गैप नहीं है मेरे भई इतना गैप आराम से कवर हो सकता है इस चीज को याद रखीएगा normalization इस बात का सबूत है क्योंकि देखे किसी ने 41-520 वाली वर्ती देखी होगी और उनिंचा 1-560 वाली वर्ती देखी होगी तो उसे अच्छे से पता होगा कि पुलिस में normalization का क्या रोल होता है 170 वाले नौकरी ले गए और 210 वाले और 200 वाले गर पे बढ़े रहे ठीक है त जिनका exam cancel नहीं हुआ था उनके साथ क्या हुआ था और जिनका exam cancel हो गया था उनके साथ क्या हुआ था तो कब भाई सब बाजी बलट जाए किसी को कुछ नहीं पता चलता तो अपनी तैयारी रखो सबसे better option यह है क्योंकि जो भी होगा अच्छा ही होगा अब तक हुआ है वो लोग अपने expectations बता रहें एक से एक top level के जो बंदे हैं मतलब अपने आप में बहुत बड़ी जिनकी coaching center हैं कोई तो उनमें से बता देता है कि 120 जाएगी और 125 जाएगी लेकर कुछ और भी बहुत अच्छे top level के लोग हैं वो बताते हैं कि 100 जाएगी 105 जाएगी और कुछ लो होगा और आपको थोड़ा relax feel होगा definitely आपकी जो तैयारी है वो आप अपनी तैयारी पर focus करेंगे निश्चत रूप से आपने मेनत किया तो आप दरोगा बन के रहोगे ठीक है तो चलो फिलाल विली बस इतना ही so thank you for watching जैहिंग जैवारत